हेलो वीवर्ज असलाम रिकॉम वेलकम टो ममाज कीचेन आप लोग कैसे हैं में कट्टियों के आप लोग ठीक होंगे आज की इफतारी के लिए मिलाई हैं स्टोबरी मिल्कशेक जो बनाने में बहुत ही असान है और बहुत ही मज़े का बनता है तो चलिए फिर बनाना चार्ट करते हैं यह आपके जी मैंने स्टोबरी ले ले ली थी इसको मैंने अच्छी तरह साफ कर लिया है और थोड़ा सा कट कर लिया है एक घंटे के लिए मैंने इसे फ्रीज कर दिया था कि यह अच्छी तरह ब्लेंड हो जाए अब मैं इसमी चीनी एड़ कर देती हूँ यह मैं चार चमच इसमी चीनी एड़ करूँगी आप अपने टेस्के मुताबिक एड़ कर सकते हैं यह मैंने एक ग्लास दूद लिया है इसको ब्वैल कर लिया था ब्वैल करके मैंने इसको भी ठंडा कर लिया है अभी एक मिनट के लिए मैं इसे ब्लेंड कर देती हूँ यह देखिए हमारा एक मिनट में स्टोबरी मिल्क शेक त्यार हो चुका है वैसे जो कलर अपना वाइट करना चाहते हैं यह तक वाइट होना है तो आप यह स्टोबरी जरूर इसनमाल करें आप खा भी सकते हैं लेकिन थोड़ी खटी मिठी होती है खाने में एतनी टेस्टी नहीं होती वैसे यह बहुत मज़े का मिल्क शेक होता है मिल्क शेक बना के पी यह इसमें थोड़ी से चकलेड से गानिश करूंगी बचिह भी बहुत पसंद करते हैं यह तो सब की फेवरिट होती है और माशाला कितना मज़े का नज़र आ रहा है इसे जरूर बनाएं आप मुझे दौआ में याद रखिए फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफीज